Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आपके लिए आपकी अंतरा बुक के काव्य खंड का सेकंड चैप्टर यानी कि बुक का हमारा ये ग्यारहवां अध्याय है, Soor ke Pad। सूरदास जी श्री कृष्ण के बहुत बड़े उपासक थे, उनकी बहुत प्रार्थना, तो उन्होंने ही वो पूरी पूरी तरीके से उनका वात्सल्य रस और भक्ति रस से ओतप्रोत उन्होंने अपना पूरा ही जो खंड जितनी भी रचनाएं करी हैं इसी से और सारी ही भरी रही हैं। सब कुछ उनका सूर सागर हो, सूर सारावली हो, जितना भी है सब में हमने श्री कृष्ण की ही उपासना के वर्णन को देखा है। उनकी चंचलता, उनके प्यार, उनकी मस्ती, सभी कुछ हमने उनके काव्य खंडों में हम देख सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं जो हमारा अध्याय है वो हम सबसे पहले जो हमारे पास में आपके जो पद आए हैं उनका हम लाइन वाइज पहले अर्थ समझेंगे, फिर हम प्रसंग है, व्याख्या है, कला पक्ष, भाव पक्ष, हम सभी कुछ देखेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास जो पद है उसको हम पढ़ते हैं। खेलन में को काको गुसैया, हरि हारे जीते श्री दामा, बरबस ही कत करत रिसैया, जाति पाति हम ते बड़ नाही, नाही बसत तुम्हारी छैया, अति अधिकार जनावत याते जाते अधिक तुम्हारे गैया, रूठई करे तासो को खेले रहे बैठी जय तह गवैया, सूरदास प्रभु खेलाये चाहत, दाऊ दियो करी नंद दुहैया। तो अब यहाँ पर ये जो पद हमारे सामने आया है क्या है, श्री कृष्ण जो है वो अपने मित्रों के साथ में खेल रहे हैं और खेलते हुए क्या हुआ, श्री दामा जीत गए और श्री कृष्ण हार गए हैं। अब इसमें वो रूठ जाते हैं, वो दांव लेने को तैयार नहीं होते। दांव होता है ना कि जो हार जाता है वो दांव लेता है, वो चोर बनता है, तो वो लेने को तैयार नहीं है। और इसी बीच में उन दोनों के बीच बहस होती है और सारा इसका जो है वर्णन बहुत ही सुंदर तरीके से सूरदास ने यहाँ पर किया है। तो अभी लाइन वाइज इसका अर्थ देखते हैं। खेलन में को काको गुसैया, अब क्या है, श्री कृष्ण जो है प्रभु, प्रभु गुसैया मतलब श्री कृष्ण प्रभु जो है वो खेल रहे हैं, खेल रहे हैं और रूठ गए हैं। क्यों? हरि हारे जीते श्री दामा। अब क्या हुआ, श्री कृष्ण हार गए, हरि हार गए हैं और श्री दामा जीत गए हैं। बरबस ही कत करत रसैया, और बेकार में ही जो है वो रूठे हुए हैं, मतलब दाव देने के लिए तैयार नहीं, मतलब अपनी हार को वो स्वीकार नहीं कर रहे हैं। जाति पाति हम ते बढ़ नहीं। अब जब वो श्री दामा से दाव लेने को तैयार नहीं हो रहे हैं तो श्री दामा कहते हैं क्या है, जाति पात में तो तुम हमसे बड़े नहीं हो, ना ही बरसत तुम्हारी छैया और ना ही मैं ही तुम्हारी छत्र छाया में पल रहा हूं, मैं या मेरा परिवार तुम्हारी छत्र छाया में पल रहा है। अति अधिकार जनावत यते, जो तुम यहां पर इतना अधिकार जमा रहे हो।
जतय अधिक अधिक तुम्हारे गैया, बस क्या है तुम्हारे पास हमसे कुछ अधिक जो है वो गायें हैं। रूठे करें तासों को खेलो रहे बैठी जहते गवैया। अब क्या है, श्री कृष्ण के इस तरीके से करने से, मतलब दाव ना लेने की वजह से जितने भी ग्वाले थे जो उनके साथ खेल रहे थे वो सभी रूठ जाते हैं और इधर उधर बैठ जाते हैं। रहे बैठी जह तह गवैया, और जितने भी ग्वाले थे सब रूठ के उधर उधर बैठ जाते हैं। सूरदास प्रभु खेल ही चाह, चाहत। तो अब सूरदास जी क्या बोल रहे हैं कि प्रभु जो है उनका मन कर रहा है खेलने के लिए, उनका मन कर रहा है वो कि वो खेल खेलें। दाऊ दिए दाऊ दियो करी नंद दुसैया। फिर वो क्या करते हैं, श्री दामा को एहसान दिखाते हुए कहते हैं, एहसान दिखा रहे हैं, एहसान दिखाते हुए कहते हैं कि अच्छा चलो नंद बाबा के, नंद बाबा की बात, मतलब उनकी सौ देते हुए कहते हैं कि उनकी बात को मैं उनका बेटा हूं, उनकी बात को मानते हुए चलो मैं तुम्हारा दाव देने के लिए तैयार हो जाता हूं। लास्ट में तैयार होते हैं लेकिन श्रीदामा पर एहसान दिखाते हुए। तो ये पूरा हमने अर्थ समझा। अब इसका हम सबसे पहले संदर्भ देखेंगे क्या है। इस पद में कवि ने भगवान श्री कृष्ण की खेल में हार हो जाने को बड़े ही स्वाभाविक रूप से चित्रित किया है। श्रीदामा से हार जाने पर श्री कृष्ण हार स्वीकार नहीं करते और रूठ कर एक ओर बैठ जाते हैं। पुनः खेलने का मन होने पर वे नंद बाबा की दुहाई देकर श्रीदामा के दांव देने के लिए तैयार हो जाते हैं कि ठीक है चलो मैं उनके उनकी बात मान रहा हूं, इसलिए मैं तुम्हारे साथ तुम्हारा दांव दे लूंगा। श्री कृष्ण की बाल सुलभ खींच का व बाल लीला का सहज स्वाभाविक वर्णन बड़े सुंदर ढंग से चित्रित किया गया है इस पद के अंतर्गत। अब इसकी व्याख्या क्या है, जो हमने पद पढ़ा है इसको पूरी हम व्याख्या देखेंगे। हमने आपको अर्थ तो लाइन वाइज समझा दिया, क्या इसकी व्याख्या है। श्री कृष्ण और श्रीदामा खेल रहे हैं जिसमें श्री कृष्ण हार जाते हैं। हारने पर भी वो श्रीदामा की दा, कोई दाव देने को तैयार नहीं होते, वरन श्रीदामा पर क्रोधित होने लगते हैं। श्रीदामा तथा अन्य मित्र कृष्ण से कहते हैं कि तुम हम पर इतना क्रोध क्यों दिखा रहे हो, खेल में कोई छोटा बड़ा नहीं होता है, सभी बराबर होता है। श्रीदामा कृष्ण से कहते हैं ना तो जाति में तुम हमसे बड़े हो और ना ही तुम्हारी शरण में हमें रहते हैं, जो तुम इतनी ऐंठ अकड़ दिखा रहे हो। हाँ, तुम्हारे पास हमसे कुछ गायें अधिक हैं जिससे तुम अधिका, इतना अधिकार जता रहे हो। खेल में रूठने वाले के साथ कोई खेलना पसंद नहीं करेगा।
ऐसा कहकर सभी ग्वाल बाल मित्र इधर उधर बैठ जाते हैं। हालांकि श्री कृष्ण भीतर से मन में खेलना चाहते हैं, पर वे श्रीदामा पर ही एहसान रखते हुए कहते हैं कि देखो मैं दोबारा खेल रहा हूं। वे नंद बाबा की दुहाई देते हुए श्रीदामा की दांव देने को तैयार हो जाते हैं। तो जो हमने जितना भी हमने अर्थ लाइन वाइज समझा था उसी को हमने यहाँ पर पैराग्राफ में करके आगे पूरी तरीके से लिखा है। तो इसे जब भी व्याख्या आपसे पूछा जाए या भाव पक्ष पूछा जाए तो आप इस तरीके से कुछ लाइंस को आप लिख सकते हैं। अब इसमें विशेष क्या है, कला पक्ष हम देखेंगे। कला पक्ष क्या है, मतलब इसके अंदर किस तरह की भाषा, क्या सब चीजें इस्तेमाल करी गई हैं, सभी चीजें हम बताएंगे, इवन भाव भी हम बताएंगे क्या है। ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है, कृष्ण की बाल लीलाओं का सहज एवं स्वाभाविक वर्णन किया गया। इस पूरे पद में हमने क्या देखा है कि ब्रज भाषा है, जो हमने पद पढ़े उसकी जो भाषा है वो ब्रज भाषा है, और श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का ही वर्णन किया जा रहा है इसके अंतर्गत। फिर दूसरा है, पद में बाल मनोविज्ञान यानी खेलने में रूठने का सुंदर चित्रण किया गया है कि बच्चे जब हार जाते हैं तो कैसे रूठ जाते हैं, इसका बहुत ही प्यारा वर्णन है। फिर पद में गेयता और तुकांत तुकांतत्मा भी है, मतलब अंत में राइमिंग वर्ड्स दिए गए हैं और गेय पद है यानी गाते हुए इनको बोला गया है। सखा भाव भक्ति, सखा भाव भक्ति का वर्णन है, यानी कि सखा यानी मित्र के साथ जो भाव उत्पन्न होते हैं, भक्ति होती है, भक्ति यानी कि श्री कृष्ण की भक्ति उनके साथ रहती है, उस भाव को बहुत ही अच्छा सामने लाया गया है। को काको हरिहारे दाव दियो आदि में अनुप्रास अलंकार प्रस्तुत किया गया है, क्योंकि देखिए को को काका की आवनति है, यहाँ हा हा की आवनति है, यहाँ दादा की आवनति है, इसलिए यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। दुहाई देना मुहावरे का प्रयोग किया गया है। बीच में जो दुहाई दे रहे हैं, दुहाई देने मतलब तुम क्यों ऐसी चीज बोल रहे हो, तो मतलब बार बार तुम उसी चीज की क्यों रट लगाए हुए हो, तो यहाँ पर ये मुहावरे का इस्तेमाल भी इन्होंने किया है। वात्सल्य रस है, हमने जैसे आपको स्टार्टिंग बताया था सूरदास जी वात्सल्य रस से ओतप्रोत कवि हैं। इनमें छंद पद है, सभी में छंद दिए यानी तुक है तो छंद युक्त पद है। और माधुर्य गुण है यानी कि सब में ही बहुत ही ज्यादा अधिक मधुरता के साथ प्रस्तुत किया गया है। अब हमारे सामने आ रहा है दूसरा पद। सबसे पहले हम पद पढ़ते हैं, फिर हम आपको इसका अर्थ भी बताएंगे। पद क्या है? मुरली तहु गोपाल ही भावती, सुनिरी सखी यद्यपि नंदलाल ही नाना भात भांति नचावती, राखती एक पाई ठाणे करी अति अधिकार जनावती, कोमल तन आज्ञा करवाती कटी टेढ़ो है आवती, अति आधीन सुजान कनौड़े गिरधर नार नवाती, आपुन पौड़े अधर सज्जा पे कर पल्लव पटुलवाती। भटुकटी भकुटी कुटिल नैन नासा पुट हम पर कोप कराती, सूर प्रसन्न जानी एक छिन्न धरते शीस डुलावती। तो अब यहाँ पर गोपियां आपस में बात कर रही हैं। अब क्या है, पहले मेन समझिए, गोपियां जो हैं वो श्री कृष्ण की मुरली को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। कारण क्या है, वो मुरली को अपनी सौत समझती हैं, क्योंकि हर समय श्री कृष्ण उसी से प्यार करते रहते हैं, उसी को अपनी होठों से लगाए रहते हैं, हमसे ज्यादा वो उसको अपने होठों पे लगाते हैं, हमें होठों पे नहीं लगाते, हमें अपने पास में नहीं रखते, हमेशा उनके साथ रहती है, कमर में लटकी रहती है। तो जो गोपियां हैं वो मुरली से बहुत ही ज्यादा चिढ़ती हैं, एक सौत की जैसे चिढ़ती थी, सौतन होती है, उसी तरीके से वो अपनी फीलिंग रखती है मुरली के लिए। तो यहाँ पर गोपियां आपस में बात कर रही हैं कि मुरली किस किस तरीके से श्री कृष्ण को नचा रही है, किस किस तरीके से वो श्री कृष्ण से सारे कार्य अपने करवाती है, जैसे कि एक नौकर बना के उनको श्री कृष्ण को रखा हुआ है, इस तरीके से वो कर रही है। तो अब इसका लाइन वाइज अर्थ देखते हैं क्या है। मुरली तव गोपाल ही भावती। तो गोपियां क्या कहती हैं, ये मुरली जो है वो श्री कृष्ण को बहुत ही भाती है, बहुत ही अच्छी लगती है। सुनिरी सखी जब दपि नंद लाला नाना भावती नचाती। और हे सखी सुनो, ये श्री कृष्ण को तरह तरह से नाच नचाती ही रहती है। क्यों नाच नचाती रहती है? जब भी वो श्री कृष्ण मुरली बजाते हैं तो कभी इधर चले जाते हैं, कभी उधर चले जाते हैं, घूमते रहते हैं। तो वो अपनी धुन से क्या है, श्री कृष्ण को भी मदहोश करती है और बाकी सबको भी मदहोश करती है, इसलिए सभी जो है उसकी धुन पर नाचते रहते हैं। खास तौर से श्री कृष्ण जो है उसकी धुन पर मोहित होकर उसके पीछे नाचते रहते हैं। राखती एक पाव ठाड़ी। और जब श्री कृष्ण मुरली बजाते हैं तो क्या करते हैं, उनकी मुद्रा, वो एक पैर पे खड़े हो जाते हैं, टेढ़े होके एक पैर पे खड़े होते हैं ना, तो क्या करते हैं, उनकी मुद्रा देखिएगा आप, श्री कृष्ण जब मुरली बजाते हैं तो क्या करते हैं, वो एक पैर पे खड़े हो जाते हैं। तो क्या है, ये श्री कृष्ण को एक पैर पे खड़ा करके रखती है। अति अधिकार जनावती, और अपना अधिकार जनाते हुए, अपना अधिकार साबित करते हुए उन्हें एक पैर पे खड़ा करके रखती है। कोमल तन आज्ञा करवाती, कटी टेढ़ो है आवती। और ये जो कोमल तन के हमारे कृष्ण हैं, इनसे अपनी सारी आज्ञा मनवाती है, मतलब वो जितनी भी आज्ञा देती है, जो कुछ भी कहती है, श्री कृष्ण सब मानते हैं। और उनकी आज्ञा मानते मानते उनकी कमर टेढ़ी हो गई है, क्योंकि जब वो मुरली बजाते हैं तो कैसे टेढ़े होके खड़े होते हैं, तो कमर टेढ़ी हो गई। तो वही कहते हैं, अपनी आज्ञा मनवाते हुए उनकी कमर तक को उसने टेढ़ा कर दिया है।
अति आधीन सुजान कनौड़े गिरधर नार नवाती। और उस श्री कृष्ण ने जिसने इतने बड़े पर्वत को अपनी उंगली पर उठाया था, उस उस श्री कृष्ण को इसने क्या किया है, नार मतलब इसको अपनी, अपने इशारों पर नचाती है। मतलब ये इतने चतुर श्री कृष्ण को भी अपने इशारों पर नचा लेती है। आपुन पौड़ी अधर सज्जा पे कर पल्लव पुलवा, पलवल, पल्लव पलुटावती। तो अब क्या कह रहे हैं, खुद जो है वो श्री कृष्ण के होठों पर ये जैसे सुंदर मतलब कोमल बिस्तर पे ऐसे लेटी रहती है, अर्थात वो श्री कृष्ण के अधरों पर ऐसे होठों पर ऐसे पड़ी रहती है, उनके कोमल जैसे बिस्तर पे एकदम नर्म मुलायम बिस्तर पर पड़ी हुई है और अपने पैर दबवाती है। वो उनके छिद्रों में जब ऐसे करके उंगली बजाते हैं तो अर्थात इसका मतलब वो क्या कह रहे हैं भाई, उनके होठों पे पड़ी रहती है और वो उसकी उंगली उंगली ऐसे नचाते रहते हैं, उनके छिद्रों पे बंद करते हैं, उठते हैं, तो इससे मतलब उनका पैर दबवा रही, मुरली अपने पैर दबवाती है और खुद जो है उनके होंठ रूपी कोमल बिस्तरों पर पड़ी रहती है। भ्रकुटी कुटिल नयन नासापुट हम पर को, कोप करवाती। और क्या है, जब वो मुरली बजाते हैं तो उनकी जो भ्रकुटी है यानी उनकी जो क्या कहते हैं भौवें हैं वो तन जाती हैं और नयन और नाशा, मुख का नयन और आंखों का जो भाव होता है वो गुस्से का हो जाता है। और ये मुरली श्री कृष्ण के ऐसे भाव कराकर हम पर गुस्सा करवाती है कि तुम ऐसे भाव बनाओ और गोपियों पे गुस्सा करो। सूर प्रसन्न जानी एक छिन्न धर तय शीस डुलावती। और सूर क्या कहते हैं अंत में कि गोपियां बोल रही हैं श्री कृष्ण जो है उसी के साथ रहकर जो है इतना प्रसन्न रहते हैं। उसे मुरली, श्री कृष्ण को जो है अपनी मुरली से बहुत ही प्यार है और वो जो कुछ कहती है उसको शीश झुकाकर वो मानते रहते हैं और उसकी हाँ में हाँ भरते रहते हैं। तो इस तरीके से हमने पूरे अर्थ को समझा। अब इसका संदर्भ देखेंगे क्या है। प्रस्तुत पद में श्री कृष्ण की बांसुरी के प्रति गोपियों का सौतन का भाव प्रकट हुआ है। श्री कृष्ण के प्रति अनन्य प्रेम होने के कारण गोपियां मुरली यानी बांसुरी के प्रति ईर्ष्या का भाव रखती हैं। उनका कहना है कि मुरली श्री कृष्ण को जैसे चाहती हैं वैसे नचाती हैं, वह उनको एक पांव पर खड़ा रहने को बाध्य कर देती हैं, अपनी हर आज्ञा का पालन करवाती हैं, फिर भी श्री कृष्ण पूरी तरह से मुरली के अधीन है। मतलब हर तरीके से उनकी सेवा कराती है, लेकिन श्री कृष्ण उसी के अधीन है, उसी को सबसे ज्यादा प्रेम करते हैं। अब इस पूरे पद की हम व्याख्या देखेंगे। क्या दिया है इसमें। एक सखी दूसरी सखी से कहती है कि मुरली श्री कृष्ण को इतना परेशान करती है तो भी उन्हें बांसुरी अत्यधिक प्रिय है। बांसुरी श्री कृष्ण को नाना प्रकार से नचाती है। वह उनको एक पांव पर खड़ा रखने को बाध्य कर देती है तथा उन पर अपना पूर्ण अधिकार जताती है। मुरली बजाते समय श्री कृष्ण की त्रिभंगी मुद्रा, यानी कि वो जो एक पैर पे खड़े होके टेढ़े होके बनाते बजाते हैं ना मुरली, तो उसको त्रिभंगी मुद्रा कहते हैं। श्री कृष्ण का शरीर अत्यंत कोमल है, फिर भी मुरली उनसे अपनी आज्ञा का पालन करवाती है। उसकी आज्ञा का पालन करते करते उनकी कमर टेढ़ी, कमर तक टेढ़ी हो जाती है। यह मुरली चतुर कृष्ण को भी अपना कृतज्ञ बना देती है। गोवर्धन पर्वत को उठाने वाले श्री कृष्ण की गर्दन तक को ये मुरली झुका देती है। मुरली स्वयं तो उनके अधर यानी होठों पर, होठों रूपी सैया पर लेटी रहती है और उनके हाथों से अपने पैर दबवाती है। अर्थात श्री कृष्ण बांसुरी के छिद्रों पर हाथ फिराते हैं। जब वो छिद्रों पे हाथ फिराते हैं तो अर्थात उसके पैर दबा रहे हैं बांसुरी के। मुरली बजाते बजाते श्री कृष्ण की भक्तियां टेढ़ी हो जाती हैं और नाक के नथुने फूल जाते हैं। इस मुद्रा को देखकर गोपियों को लगता है ये बांसुरी उन पर क्रोध कर रही है, यानी कि बांसुरी जो है श्री कृष्ण के जरिए अपना क्रोध निकाल रही है। ये सब बांसुरी के कारण ही हो रहा है। सूरदास जी कहते हैं कि गोपियों को लगता है ये मुरली श्री कृष्ण को क्षण भर में प्रसन्न कर देती है और कृष्ण अपने पूरे शरीर को डुलाने लगते हैं, अर्थात आनंद में झूमने लगते हैं, यानी कि वो अपने वश में करे हैं और उनके हिसाब से वो जैसा भी नाच नचाती है वो वैसे ही नाच करते रहते हैं। अब इसका कला पक्ष क्या है, क्या दे रहे हैं? ब्रज भाषा के साथ आंचलिक शब्दों का प्रयोग किया गया है, यथा सुजान, कनौड़े, पौड़ी, पुलवावती आदि। तो ये क्या है, आंचलिक भाषाएं प्रस्तुत की गई हैं। नाच नचाती, शीस झुलाती आदि मुहावरों का प्रयोग देखने को हमें मिलता है इसमें। बांसुरी बजाते समय श्री कृष्ण की त्रिभंगी मूर्ति मुद्रा का आकर्षण वर्णन है, यानी कि जो उनकी एक एक मुद्रा है, गर्दन को टेढ़ा करना, एक पैर पे खड़ा होना, टेढ़ा कमर, कमर टेढ़ी करके खड़ा होना, इन सभी मुद्राओं का बहुत ही सिमिलर जो तरीके से वर्णन किया गया इस पद के अंदर। श्लेष यानी कि गोपालही और गिरिधर में जो है वो श्लेष अलंकार है। रूपक अलंकार किसमें है? अधर सज्जा और कर पल्लव में रूपक अलंकार का इस्तेमाल किया गया है। सुनरी सखी और नंदलालही नाना में अनुप्रास अलंकार है। इसी में नार नवाती और नयन नासा में भी अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। जैसे अलंकारों का सफल प्रयोग हमें पूरे पैरा में देखने को मिलता है। फिर श्रृंगार रस का के, के वियोग पक्ष का वर्णन है। श्रृंगार रस है, इसमें श्रृंगार रस सुंदरता है। श्रृंगार रस के दो रूप होते हैं, वियोग रोग, संयोग रस। और इसमें क्या है, वो विरहा वर्णन कर रही हैं। क्यों? क्योंकि गोपियां श्री कृष्ण से मिल नहीं पा रही हैं और विरहा वेदना से तड़प रही हैं, इसलिए यहाँ पर श्रृंगार वियोग रस का वर्णन है। माधुर्य गुण है और छंद पद है, क्योंकि इसमें छंद का इस्तेमाल किया गया है। तो इस तरीके से ये दोनों ही पद हमने सूरदास के आपके सामने प्रस्तुत किए। सूरदास ने बहुत ही सुंदर तरीके से श्री कृष्ण की दोनों ही लीलाओं का वर्णन किया। पहली जो वो खेल रहे थे उसका, और दूसरा जहां पर गोपियां उनसे रूठी हुई हैं और मुरली पर अपनी गुस्सा निकाल रही हैं। तो ये जो उनका वर्णन है बहुत ही खास तौर से दूसरा वाले पद में जो श्री कृष्ण की त्रिभंगी जो मुद्रा है वो बहुत ही सुंदर तरीके से चित्रित की गई है। तो ये पाठ की व्याख्या यहीं खत्म करते हैं। इसके प्रश्न उत्तर के लिए हमारे नेक्स्ट वीडियो को जरूर देखिएगा। Thank you, bye bye.